जवाहर लाल नहरू के नेत्रित्व वैली कॉंग्रेस मुहम्मत अली जिन्नाव विभाजन के लिए जिम्मेदार नहीं थे फारुक अब्दुला नेशनल कॉंफरेंस के प्रमुख और जमू कश्मीर के पूर्व मुख्य मंतरी फारुक अब्दुला ने शनिवार को दावा किया कि वह जवाहर लाल नहरू सर्दार पटेल और मौलाना अब्दुल कलम आजाद थे जो कि भारत के विभाजन पर एक बार फिर विवादास पद बहस खोल सकते हैं भारत का विभाजन और पाकिस्तान के संस्थापक मोहमद अली जिन्ना नहीं जम्मू के शेरे कश्मीर भवन में एक समारो हमें बोलते हुए अब्दुल्ला ने कहा कि यह तीन कॉंग्रेस के नेताओं को मुस्लिमों के लिए अल्पसंख्यक का दरजा स्वीकार करने से इंकार कर रहा है जो भारत के विभाजन की ओर अग्रसर हुए अब्दुल्ला ने कहा कि जिन्ना पाकिस्तान से पहले नहीं चाहते थे लेकिन कॉंग्रेस ने मुसल्मानों और सिखो के लिए एक विशेश प्रतिनिधित्व के लिए मना कर दिया अब्दुल्ला ने विश्वास किया जिन्ना को मुसल्मानों के लिए एक अलग राश्ट की तलाश करने के लिए मजबूर किया अब्दुल्ला ने उधरित करते हुए कहा या फिर कोई जुदाई नहीं होता कोई बांगलादेश नहीं होता कोई पाकिसान नहीं होता वहाँ एक भारत होता अब्दुल्ला ने 2019 के लोगसभा चुनावों से पहले राजनीती के सामप्रदाइक ताइपर गंभीर चिंता व्यक्त की और भाजपा को धर्मेक लाइनों पर राश्ट्र को विभाजित करने से रोका उन्होंने कहा एक दुरुवीकृत भारत अपने विकास प्रगती एकता और शांती के लिए हानेकारक है पूर्व मुख्यमंत्री ने राजनीते को और निर्वाचनलाबों के लिए धर्म के दुरूपयों की इदायदीक राजिया में विभाजन कारी ताकतों के बारे में दर्शकों को चेतावनी देते हुए अब्दुल्ला ने कहा कि जम्मू और कश्मीर को एक इकाय के रूप में पनपने और प्रगती करना है विभाजन के लिए कौन जिम्मेदार था इस पर बहस जो भारत और पाकिस्तान के शासन के निर्मान का नित्रित्व करती है अब कई सालों से उग्रह हो रही है घटना से पहले की घटनाओं पर एक 2017 की किताब में विभाजन भारतिय स्वतंत्रता की कहानी और एक 947 में पाकिस्तान की रचना एतिहासे कितिहास के संपूर्ण द्रिष्टिकोंड को देखते हुए सैन्य एतिहासकार बानी वाइट्सपाना ने यह माना की यह था जिन्ना की अगवाय वाली मुस्लिम लीग के साथ मिलकर कॉंग्रेस की असफलता ने आखिरकार ब्रिटिश भारत का विभाजन किया यह नहरू और पटेल थे जिन्नोंने इसे शीगरता से आगे बढ़ने का फैसला किया यह जाननी के लिए आश्चर्य जनग हो सकता है कि महात्मा गांधी के समर्थन के साथ नहरू ने मैं 1947 में ब्रिटिश भारत के चून में कॉंग्रेस सत्ता के लिए अधिर थी एक टाइम्स ओफ इंडिया पुस्तक की समीक्षा ने कहा विभाजन पर बहस ने 209 में एक राजनीतिक जटका लगाया था जब भारतिय जनता पाठी के नेता और पूर्व केंद्रिय मंत्री जस्वन्त सिंग ने अपनी पुस्तक जिन्ना भारत विभाजन स्वतंत रिता में लिखा था कि यह नहरू की केंद्रिय नीती थी जिसके लिए जिन्ना को एक अलग मात्र भूमी की तलाश भारतिय मुसल्मान अपने विचारों के लिए जस्वन्त को भाजपा से निश्कासित कर दिया गया जिनकी मूल संस था राश्श्य उस्वयम सिवक संग ने भारत के विभाजन का विरोध किया था